लास्ट सेशन पर हमने डिस्कूस किया था कि ओपरेटर क्या है और जिस पर ओपरेटर उसकी केटेग्रीए हमने डिसकूस की थी जैसे कि ऑपरेटर इस नथी बट नथी बट सिमबॉल विच परफॉर्म परफॉर्म ओपरेशन अफटी यह मने डिसक्स किया था था अंदन कैटेगरी देर आर थी कैटेगरी आफ अपरेटर युनरी बाइनरी एंट टर्नरी इसित हा lagi अफरेटर आरें इसक्स माट इसक्स बाट इसक्स कर दिया तर्न वर हम्त विंधिए विंधिड्य एसेखेगरी झाया अपर्म आ इंपक्प्रार बिंधिश्न उसके बाद कोल सा था असाइन्मेंट या जिसे आप देन रिलेशनल और लॉजिकल और पिटवाइज यह जो टॉपिक्स है अभी बाइनरी में हमें डिसके करना बाकि है लॉजिकल ऑपरेटर क्योंकि हमने लास्ट सेशन में कवर किया था आरिथमाटिक आसाइन्मेंट और रिलेश्ट अरितमाटिक लाइक प्लस माइनर सफ्रक्षान डिविजन एक सेटरा ऐक्साइन्मेंट इक्वेल और प्लस we need to discuss now logical and or and not logical operator basically which is used to combine two or more relational operator यानिक अगर एक से ज्यादा दो या दो से ज्यादा अगर कंडिशन्स है तो उसे जोड़ने के लिए हम लॉजिकल ऑपरेटर का इस्तमाल करते हैं जैसे कि मैं आप लोगों को एक्जामपल दे देता हूं जैसे कि अगर टेंट रिजल्ट अटेंट स्टैंडर्ट का रिजल्ट अगर आपको हो चाहिए तो हमें वहाँ पर सारे सब्जेक्ट जितने भी सब्जेक्ट है वह सब्जेक्ट का subject के basis पे ही हम pass या field को declare कर सकते हैं ना कि सिर्फ एक तो इस scenario में हम क्या कर सकते हैं हमें यहाँ पे जब दो condition को हमें एक साथ evaluate करना होता है तब हम logical operator का इस्तमाल करते हैं when we evaluate two or more conditions together condition together that scenario we use scenario we use logical operator जैसे कि अगर मुझे कोई आप लॉग इन करना है तो यूजर नेम एंड पासवर्ड जो है correct होना चाहिए तो यहां पर कितनी कंडिशन से फर्स्ट है यूजर नेम एंड सेकंड क्या है पासवर्ड दोनों भी condition जो है वो आपको satisfied होनी चाहिए यानि मुझे दो conditions एक जगा पर evaluate करनी होती है तो इसी को हम लोग discuss करते है सिंपल वे से चाहिए तो सबसे पहले दो condition जोडने के लिए एक साथ जोड के उसे करने के लिए एंड और और नॉट ऑपरेटर का इस्तमाल किया जाता है एंड यह और है जो पाइप होता है और नॉट यह जो एक्सलिमेंटरी साइन है यह होगा आपका तो यह ओपरेटर से अभी सिनेरियो वाइज अभी से प्राक्टिकली देखते हैं रिजल्ट यहां पर देखेंगे हैं के एंड का फॉर्मिल्ट जो है यह कंसेप्ट है आपको पता होना जरूरी है इट रिटरन टू वेन आलfert Len्دم करूँ हो तभी यह ट्रूरी रिटन करेगा नहीं तो क्या रिटन होगा पॉल्स यह आपको द्हान में रखना है और और इट विल रिटर्न फॉल्स यह आप ऐसे रख सकते हैं इट विल रिटर्न फॉल्स वेन अल्ल दे कंडिशन इसे हम समझते हैं कुछ इग्जांपल देखके जो विए स्कोर हम उपन करते हैं आप लॉजिकल उपरेटर डॉट जेयस यह फैल बना लेते हैं जैसे कि आपको पता है कि अगर हम उपरेटर करेंगे तो जितनी भी कंडिशन्स हम देंगे अगर वो सारी कंडिशन्स प्रू है तो वह रिटर्न करेंगा प्रू नहीं तो वह रिटर्न करेंगा फॉल्स यह प्रूफ करेंगे हम एंड ऑपरेटर लेट रिजल्ट एक्वल टू जैसे की टेन इस ग्रेटर दैन फाइव यह कंडिशन्स क्या होगी यह कंडिशन्स टू होगी यह फाल्स प्रिंट भी करके देखेंगे मैंने अभी एक ही कंडिशन्स ली है कोई इस्यू नहीं है एक एक करके हम बढ़ाते जाएंगे मुझे आप बताते जाएंगे लोड लॉजिकल ऑपरेटर अब मुझा और एक अगर कंडिशन्स इसमें बढ़ानी हो तो एंड एंड इस तरीके से लिखेंगे हम यह आप एंड इस तरीके से भी लिख सकते हैं आपरेटर सेंपली यूज़ करना है पाइफन में अब लिखा जा सकता है अभी दूसरी एक कंडिशन से पाइव इस ग्रेटर दैन है और प्री इस पीडिशन ट्रू होगी है यह सब्सक्रित प्रेश्त हमने दी है दो कंडिशन लोग दिये दोनों भी ट्रू है अगर मैं और एक कंडिशन से एड कर देता हूं और वो कंडिशन मान लेते हैं कि फॉल्स कर दिया में तो क्या होगा फॉल्स रेटन होगा जी बिल्कुल इसे जो एंड ऑपरेटर जब भी हम इस्तबाद करेंगे याद रखना है कि अगर ट्रू हो तो ही वो विजल जो है वो ट्रू देगा नहीं तो फॉल्स आना ही है देखिए यह आपका एंड ओपरेटर यह आप कहां पर इस्तमाल करो गया अगर रियल टाइम के बाद की जाए तो तो जैसे कि मैं यहां पर सब्जेक्ट के मांक्स लिख देता हूं जैसे कि लेट मैट लेट साइन्स फॉर्टी फाइव लेट इंग्लीश सिक्स्टी फाइव लेट मराथी इसेवन यह चार सब्जेक्ट मैंने यहां पर लिये है तो अभी यह जिसका जो रिजल्ट अगर पास रखना है हमें जानी कि ट्रू रखना है मैट अगर थर्टी फाइव से ज्यादा है तो पास रखेंगे हम एंड अगर साइन्स कितना होना चाहिए गम से गम पासिंग के लिए 35 35 एंड एंड इंड इंग्लीश में कितना होना चाहिए अगर एक सब्जिक्ट में भी कम मार्क्स है तो यह क्या रिजल्ट करेगा जो कि ट्क्निकली होना चाहिए क्योंकि हमारे इसमें अगर एक सब्जिक्ट में मार्क्स कम है तो हम उसे फिल्ड डिक्लेर करते क्योंकि सारी फिल्ड कंडिशन्स जो है यह मैंडेटरी है तो यह सिदेरियों में हमें एंड ऑपरेटर का इस्तेमाल करना है यह एक्जाम्पल है रियल टाइम जो कि हम इसे इस्तेमाल कर सकते हैं दूसरा और एक्जाम्पल के लिए इसे हम एक्जाम्पल लेते है और ऑपरेटर का ओर ऑपरेटर लेते हैं जिसी कि आपको अगर पता है कि लॉग-इन हम कोई एबजॉर या फ्लिप कार्ड इमेल आइडि से भी लॉग-ईन कर सकते हैं यूजर नेम से भी कर सकते हैं और मोबाइल से भी कर सकते हैं तीनों में से जो भी होगा उससे हम अलाउड करते हैं तो यह जो सिन्यारियो है कि इसमें अगर कोई भी एक अगर सैटिस्पाइड होता है तो उसका आएगा उसे फॉल्स का बाता है जब आल कंडिशन् result equal to 10 greater than what's going to happen this expression true or false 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 एक लेता होगे one by one करके यह बिलकुल है false उसके बाद क्टिशन दी गई है दो दो करडिशन दिये दो के दो फॉलस है इसलिए इसका रिजल्स होगा लेकिन अगर एक भी इसका रखते हैं हम जैसे कि टेन ग्रेटर देन फाइब यह कंडिशन क्या होगी तो इसका रिजल्ट क्या आएगा करेंगे तो जैसे कि अगर आप मोबाइल नंबर से भी लॉगिन कर सकते हो जब आप लगता है कि मल्टिपल आप इन्फॉर्मेशन से पाना चाहते हैं तो आप और का इस्तिमान करते हैं इसके बाद कि नेक्स्ट है आपका कि नॉट नॉट है इसका एक ग्जंपल ले लेते हैं सिंपल वाला जैसे कि अगर आपको आइडिन्टी फिकेशन आया आपका आइडी मांगा जाता है लिगल तो क्या-क्या ओप्शन से आपके पास अधारकार्ट पैंकार्ट करोगे तो आप लॉग इन कर सकते हो या आपको अलावड कर किया जा सकता है तो यह जो है जब ऐसे सिन्यारियों आते हैं कि एक चॉइस है इन में से अगर कोई भी प्रू होता है तो उसका आज से ट्रू आ जाता है दूसरा सिन्यारियों अपोजिट है कि जब तक सारी कंडिशन्स करना अच्छे से आना चाहिए चलिए आप लोगों की एक एक लाव ले लेते हैं और देखते हैं कि किसे कितना नौलेज है वन बाइवन करके मैं क्वेशन करूंगा सबको सिंपल सा सिधारियों बता रहा हूं आपको बताना है कि उस सिन्यारियों में एंड ऑपरेटर का इस्तमाल करना चाहिए या और मैं किसी को गलत नहीं कहूंगा लेकिन मैं प्रोग्राम करके दिखाऊंगा आप लोगों को तो आपको पता चल जाएगा इसके लिए आप मैं टर्नर्य ऑपरेटर भी बता दूंगा कि जिसका इस्तमाल क्या है वह भी करेंगे लेकिन उसके पहले कि नॉट का इस्तमाल करते नॉट का इस्तमाल इसले करते नॉट ऑपरेटर का कि अगर कोई expression true है तुसे reverse करेगा true का reverse क्या होगा फॉल्स फॉल्स है किसी का expression तो फॉल्स का क्या होगा तो जैसे अभी यहां पर जो जल्ट आ रहा है यह रिजल्ट क्या रहा है आपका लिजल्ट क्या रहा है इस expression का अगर मैं इसके पहले not लगा दू तो क्या आएगा ऑल्स फॉल्स फॉल्स कर देगा क्या आप लोगों को नॉट ऑपरेटर समझ में आया हम आगे लिख सकते हैं कि not null है या जैसे कि हमने किसी particular name को allowed नहीं करना है जैसे कि कोई subject है math को हमें display नहीं करना है तो not math then do this thing तो ऐसे scenario में हम इसे not का इस्तमाल कर सकते हैं हाँ आसर यह not operator अगर result के बाद लगाया तो true ही शो करेगा है मतलब अगर true है तो false करेगा है है अपने इसको पहले यूज किया मतलब results कि से पहले अगर बाद में यूज करते हैं मतलब नहीं हम तो basically पहले यूज करते हैं नौट के इंड में यूज करते हैं यह हुआ उसके बाद हम हम जो टर्नरी ऑपरेटर मैंने आपको बताया था कि दो या multiple ऑपरेंट के साथ काम करता है तो simple हम टर्नरी ऑपरेटर के बारे में जानते है टर्नरी ऑपरेटर बहुत सिंपल है टर्नरी ऑपरेटर में दो सिंबल है पहला है question mark जो conditions जो condition है वह evaluate करता है और दूसरा अगर वह condition false है पहला है question mark और दूसरा है colon यह जो है इसके पहले आपको condition देना है और colon के बाद अगर यह fail होता है मतलब कि यहां पर अगर false है तो colon के बाद वाली वाली एक्जिक्यूट होगी नहीं तो अगर यह condition से आप दी गई true है क्लिक पहली वाली एक्जिक्यूट होगी तो मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ result वापस से लेट रिजल्ट सिंपल वाला अभी से कंडिशन दे देता हूँ मैं यहां पर टेन ग्रेटर दैन पाइव कंडिशन क्या है ट्रू है कि फॉल्स है अगर यह ट्रू हुआ तो आउट्पुट में यह दिखाई देगा ही एल्स पोलन के बाद यह दिखाई देगा ऐसे अभी यह पर ट्रू फॉल्स नहीं दिखाई देगा यह डबल कोट के अंदर यह मैं जो भी वैल्यू दूंगा वह होगा अगर यह ट्रू हुआ तो रिजल्ट क्या होना चाहिए मैं लिख देता हूं पास यू आर पास ये वेल्कम यू आर पास अगर यह कंडिशन फॉल्स होती है विखते हैं नाइस यू कैन इंजोई एक फिर्ट टो आपके सब्सक्राइब यह टू है अगर यह तो क्या होगा इसके अंदर श्टोर फॉस्परिशन अगर यह टू होता है यह एक्स्वेशन तो यह जो भी कुछ यहां पर मैंने लिखा है यह स्टोर हो जाएगा इसके अंदर अगर यह कंडिशन से आपर फॉल्स होती है तो यह होगा ऐसे नहीं कि मुझे एक्स्प्रेशन नी देना है अगर मैंने आपर ट्रू लिखा ऐसे हाड़ कोड़ी अभी यहां पर तो मैंने ट्रू लिखा तो ट्रू लिखा तो क्या होगा इसके अंदर स्टोर मैं कंसल डॉट लॉग में अगया अगर मैंने यहां पर फॉल्स किया अगर मैंने फॉल्स किया तो देखिए ऐसे तो यह जो एक्स्प्रेशन होते हैं जैसे कि अगर हम यहां पर लेट जो लेट जो जोईग्राफी के मार्क्स देते हैं यहां पर थर्टी सिक्स और जोई ग्रॉफी ग्रेटर दैन अगर थर्टी फाइज से ज़्यादा है तो क्या होगा तो और सेव करते हैं क्या एदर दिया इसने सेमी कॉलन का तो यह वाला है ना ग्रेटर देना चाहिए आप हमें ऐसा यह बज़ गया ऐसे देखिए कि विल्कम यूर पास्ट इस तरीके से अब कुछ भी आपको जो लॉजिक लिखना है आप लिख सकते हैं अब अगर आपको बहुत सारे सब्जिक के नाम लेना है तो यह स्टू तो आपको बताया गया है कि अगर मुल्टिपल कंडिशन्स है और आपको लगता है कि यह सारे सब्जिक में पास ही होना चाहिए तभी इसका रिजल्ट प्रू आना चाहिए तो आप एंड ऑपरेटर लगाईए यस्टू ग्रेटर दान थर्टिफाइन सेव देखिए अगर एक में भी मैं कम कर देता हूं त्री कर देता हूं तो यह क्या देगा आपको इस तरीके से चलिए आप क्विश्चन का टाइम है हमने पढ़ लिया है सारा ऑपरेटर तो मैं आप लोगों को कुछ क्विश्चन करता हूं सीनेरियो बेस जैसके आप कोई भी अनग फैरे आप लॉइन करते हैं और यूजरनेम पासवर्ड को मुझे ऐसा दिखाना है कि यूसरनेम एंट-पासवर्ड दोनों अगर करेक्ट है तो लॉग-इन-सक्थक्षजद दिखाना है नहीं तो लॉग-इन दिखाना है मेरे पाद दो वेरियेबल है एक कानाम है य इसका यूजर नेम होगा संतोश पास्वर्ड भी मैं दिख देता हूं संतोश तो इस सिन्यारियों में मेरे पास दो फील्ड है मुझे दोनों को चेक करना है तो आपको क्या लगता है यहां पर कुन सा ओपरेटर इस्तवाल होदा चाहिए पोछोगे आप वन वाइवन पोछ रहा हां नहीं दोनों एक साथ ले लोंगा दोनों एक साथ लेना है तो सर डेफिनिटल एंड एंड ऑपरेटर से क्या लगता बाटे लोगों को सब्सक्राइब एंड अपरेटर तो मैं लिग देता हूं यूजर नेम है अभी देखो अगर यूजर नेम भी संतोष है एंड एंड पास्वर्ड भी संतोष है तो क्या दिखना चाहिए क्वेश्चन मार्क लॉग्ड इन संस्ससे рок in success या लॉग-इन शक्सिटी लिख जक्ते वब आसे शिम्पल करते लोग-इन सेस ल्स कैलिकना ओंक आ निए यूजर ने मीपासवर्ड यूज़र नेम और पासवड इन्वेम इन रिवेसल को सब्सक्रांवर्ण जबाब दालते हो या रेड होता है है यह तोनও में से कोई भी ऐक अगर आप गलत डाल दोगे तो क्या वो सक्सेस जैसे कि अगर मैंने यह गलत डाल दिया थे तो देखो क्या output मैं यूजरन ayem password मान लेते हैं कि मैं password से ही डालूँगा युजरनेम गलत डालोंगा क्या आपको लोगन दिखना चाहिए यह चोटे-चोटे चीज़ों से ही बागी सारा लॉजिक लिखा जाता है बड़ा कुछ नहीं हो सब काम चोटे से उखते हैं अभी दूसरा जैसे कि मैंने कहा कि मोबाइल नंबर मैच हो जा या यूजर नेम जैसे कि आइडेटिफिकेशन के लिए आदार हो या पैन हो वह आपको और ऑपरेटर का इस्तेमाल करना होता है आप इस तरीके से अच्छे से प्रैक्टिस कीजिए